इस लेक्चर के अंदर मैं आपको कुछ और टाइप्स भी बताता हूँ matrix की, और जो पिछले लेक्चर में मैंने आपको diagonal matrix बताया हम बताया था, हम उसी से आगे चलने वाले हैं। Let's move into our screen. यहाँ पे अगर गौर करें, मैंने आपको diagonal matrix बताया था कि जिसकी डायगोनल लाइन के अंदर ज़ीरो ना हो, बाकियों के अंदर ज़ीरो हो। और अगर डायगोनल के अंदर यहाँ पे फॉर एग्जांपल कोई भी वैल्यू हो सकती है, लेकिन अगर डायगोनल के अंदर सारे के सारे जो हिंसे हैं वो वन हो और वो squared matrix भी हो, इसको हम बोलते हैं आइडेंटिटी matrix. आइडेंटिटी matrix क्या होगा? Identity matrix is a squared matrix. मैं यहां पे लिख देता हूं, ऐसा matrix जिसके एलिमेंट्स जो हैं of the principal diagonal are ones and all other elements are zero, उसको हम बोलते हैं आइडेंटिटी matrix. ठीक है, इसके बाद जो अगला है हमारा वो है zero matrix. ऐसा matrix जिसके अंदर जो वैल्यूज हैं सारी की सारी ज़ीरो हों, वो टू बाई थ्री का हो, वो थ्री बाई टू का हो, वट एवर इज दैट, उसकी सारी वैल्यूज ज़ीरो होंगी। इसको हम बोलते हैं zero matrix. फिर इस तरीके से हमारे पास होता है ट्रांसपोज ऑफ ए matrix, कि हम किस तरीके से एक matrix को ट्रांसपोज करते हैं। ट्रांसपोज ऑफ ए matrix, ठीक है, इसको हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, मैं इसकी डेफिनेशन आपके सामने लिखता हूं and then we will explain this in easy words. Transpose of a matrix is formed by turning all the rows of a given matrix into columns. यही काम आप एक्सेल में भी करते हैं जब आप डिफरेंट किस्म का जो है वो डेटा बनाते हैं। मैं इसकी मिसाल आपको देता हूं कि हमारे पास एक matrix है जिसकी वैल्यू है एक दो तीन चार पाँच छः। अगर मैं इसका ट्रांसपोज लूँ तो इसका मतलब ये हुआ one two three four five six. Simply rows को कॉलम्स के अंदर कन्वर्ट कर दिया और कॉलम्स जो हैं वो रोज़ के अंदर होगी, तो इसको बोलते हैं हम ट्रांसपोज। हम इसको वाइस वर्सा भी कर सकते हैं, कॉलम्स को रोज़ के अंदर भी कर सकते हैं। और नेक्स्ट हमारे पास है symmetrical matrix. Symmetric, symmetric, symmetric matrix. ये सिमेट्रिक matrix क्या होगा? ये ऐसा matrix है, मैं आपको बना के दिखाता हूं। एक दो तीन, दो तीन और पाँच छः छः और यहाँ पे नौ। चेक कीजिएगा, जब मैं इसका ट्रांसपोज लेता हूं, आप गौर कीजिएगा, वो सारे का सारा सेम ही होगा जो ये वाला matrix बना हुआ है।
देखिएगा मैंने वन लिख दिया, अब ये वाला टू इधर लिखता हूँ, ये वाला थ्री इधर लिखता हूँ, फिर मैं लिखता हूँ ये वाला टू इधर, ये वाला फाइव इधर, सिक्स इधर, फिर मैं लिखता हूँ थ्री सिक्स नाइन। तो ये तो वही बन गया ना जो पहले था, यानी कि इसका ट्रांसपोज इसके बराबर हो, सिमेट्री इसको बोलते हैं, यानी कि उसका उल्ट भी सेम वैसा ही हो, सिमेट्रिकल matrix. जैसे यार हमारी आंखें नहीं होती, अगर आप गौर करें तो हमारा जो सिमेट्री है, सिमेट्री क्या होती है बेसिकली दोनों साइडों से एक जैसा, अगर आप इसको मिरर इमेज बोलें तो वो सेम वही चीज़ है, ठीक है। सो बेसिकली सिमेट्री होती है दोनों साइडें, अगर आप सेंटर में लिखें, अ, एक लाइन लगाएं तो दोनों matrix एक दूसरे के जैसे नजर आएंगे, ठीक है। ये इसकी सिमेट्री है, ठीक हो गया। सो इसको बोलते हैं symmetrical matrix. And there are many other matrix, जिसमें से कुछ मैं अभी आपको दिखा देता हूँ, फिर हम अगले लेक्चर में देखेंगे, जिसमें से अगला है skew symmetric method, skew matrix, sorry skew symmetric matrix. ऐसा matrix, इसकी डेफिनेशन आपके सामने लाता हूं, फिर इसके बारे में बात करते हैं। स्क्यू अ squared matrix, ऐसा matrix जो स्क्वेयर्ड होगा, यानी कि टू बाई टू या थ्री बाई थ्री का होगा, whose transpose is equal to its negative, यानी कि उसका नेगेटिव जो है वो उसके ट्रांसपोज के इक्वल है। This means the element on the diagonal must be zero. Let's see हम इसको बनाते कैसे हैं। हम इसको सिंपली जीरो जीरो जीरो, ये एक लाइन लगा दी हमने। अब जो यहां पे वन होगा वो यहां पे क्या होगा, माइनस वन। जो यहां पे तीसरी लाइन के अंदर टू होगा वो यहां पे क्या होगा, माइनस टू। जो यहां पे सिक्स होगा वो यहां पे क्या होगा, माइनस सिक्स। सो इस तरीके से ये हमारे पास, अ, बेसिकली तीन जो हैं वो, अ, लाइनें बनती हैं। इसकी मिसाल ये है कि आप एक लाइन लगाएं, अगर यहाँ वन है तो यहाँ माइनस वन, यहाँ टू है तो यहाँ पे minus two, three minus three, four minus four. So इस तरीके से आपका ये लाइन बनती है। और ये जो लाइन है बेसिकली ये आपका डायगोनल लाइन पे सारे के सारे जीरो होते हैं, तो इसको बोलते हैं skew symmetric method, uh, matrix, not method. Okay, अब अगली चीज आती है upper triangular matrix. Upper triangular matrix, ये कौन सा matrix होगा? अब आपको भी समझ आ रही है कि ये लाइन के ऊपर यहां पे वैल्यूज हों तीन दो एक और नीचे जीरो हो सिंपली, ठीक है। समझ आ गई बात की? आपके पास एक ऐसी चीज यहां पे लाइन के ऊपर वैल्यूज हों और ये इस तरीके से आपका matrix बने। इसको ओरिजिनली बनाने के लिए आप क्या करते हैं, थ्री बाई थ्री का एक matrix हम बनाते हैं और ये वाले लगा दिया जीरो जीरो जीरो, लेकिन यहाँ पे one five nine six three two.
तो ये बेसिकली अपर ट्रायंगल बन रही है, अगर आप गौर करें ये हमारे पास अपर ट्रायंगल बन रही है ऑफ matrix, सही है, ये अपर ट्रायंगल बन गई। तो इस तरीके से इसको स्क्वायर matrix ऐसा जिसके बिलो जो हैं ट्रायंगल के ज़ीरो हों और अपर हमारे पास इस तरीके से ट्रायंगल बने। अगर यही चीज़ को हम कुछ इस तरीके से बनाएं कि यहाँ पे हम लिखें वन फाइव नाइन और यहाँ पे हम लिख दें टू थ्री सिक्स और यहाँ पे हम ज़ीरो ज़ीरो लगा दें, तो ये हमारी क्या होगी, आपको पता है, आपने इसको खुद नाम देना है। ये हम इस तरीके से इसकी ट्रायंगल बना सकते हैं। ये हमारे पास लोअर ट्रायंगल matrix है, लोअर ट्रायंगल, ट्रायंगुलर matrix, ठीक है। ये स्क्वायर्ड होना ज़रूरी है, अगर स्क्वायर्ड नहीं होगा तो आपका काम नहीं चलेगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट matrix की Types हैं जो आपके सामने मैंने रखी हैं। ये सारी की सारी इंपॉर्टेंट क्यों हैं, क्योंकि जब हम, हम इसके बारे में बात करेंगे और आने वाले दिनों के अंदर हम, अ, वेक्टर्स की डॉट प्रोडक्ट्स और डिफरेंट किस्म के प्रोडक्ट्स के बारे में देखेंगे, डिटर्मिनेंट्स को देखेंगे और वेक्टर्स को किस तरीके से हम फाइंड आउट करते हैं उसके बारे में हम स्टडी करेंगे। At that point you will understand कि यार ये मशीन लर्निंग के अंदर जाके हमें बहुत आसानी होने वाली है। I know आप में से काफ़ी लोग ऐसे हैं जो ये सोच रहे हैं कि यार मैथमेटिक्स हमें अब क्यों पढ़नी है data science के लिए। ओ भाई, data science अगर अच्छे से पढ़नी है तो मैथमेटिक्स पढ़ लो, नहीं अच्छे से पढ़नी तो पाइथन का चिल्ला आप सिर्फ गूगल पे लिखें, आपके सामने पूरे का पूरा एक कोर्स आ जाएगा, उस कोर्स को कंप्लीट कर लें। अगर आपको नहीं वो कोई भी ऐसी चीज़ का पता चल रहा तो info at codanics dot com पे हमें ईमेल करें, जो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है, वहाँ पे जाके आप कोर्सेज हमारे एक्सप्लोर कर सकते हैं। इस कोर्स को छोड़ के बाकी कोर्स कर लें। लेकिन अगर छः माह में data science और AI को मास्टर करना है so please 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 linear algebra को सीखें, जो आने वाली स्टेटिस्टिक्स है उसको सीखें। प्री कैलकुलस पे हम थोड़ा सा काम करेंगे लेकिन इन लेटर स्टेजेस तो आप उनको चीज़ों को सीखें ताकि जब आप मशीन लर्निंग में जाएं आपको समझ हो कि matrix क्यों ज़रूरी है। कंप्यूटर विजन, रोबोटिक्स और जितनी भी आने वाली हमारी AI की एप्लीकेशंस हैं उनमें ट्रांसफॉर्मेशंस का बहुत रोल है। आपको पता होगा कि जनरेटिव AI बहुत आगे आ गई है, वो ये सारा नंबर्स का खेल है। अगर आपको नंबर्स की समझ आती है तो आपको नेचर की समझ आती है, because nature के साथ अगर बातें करनी हैं तो आपको मैथमेटिक्स सीखनी पड़ेगी। यूजुअली लोग मैथमेटिक्स को रिलीजन भी तसव्वुर करते हैं, क्यों? क्योंकि वो कहते हैं कि हर इक्वेशन एक मिरेकल है। ये बाय the way fictional बता रहा हूँ आपको। उनका ये मानना है कि हर एक इक्वेशन जो है हमारे पास एक मिरेकल है और जैसे वो मिरेकल होता है कोई नई चीज़ हमारे सामने आती है। सो मैथमेटिक्स क्या है, वो नेचर से बातें करने का तरीका है। अगर आप मैथमेटिक्स को सीख जाते हैं you can actually learn natural phenomenas, और फिनोमिना के फिनोमिनास जो भी होता है फिनोमिना को लर्न करेंगे। और बिलीव मी, अगर आप Linear Algebra को सीख जाते हैं ना, आपको data science में इंतहाई आसानी के साथ आप आगे मूव कर सकते हैं। डेटा विजुअलाइजेशन इस पर बेटर करती है।
आपके पास जितने भी किस्म के ग्राफ्स आने हैं वो सारे के सारे इस पे बनेंगे, प्लॉटली के प्लॉट्स वगैरह आएंगे तब भी आपको मैं ये सारी इक्वेशन सिखाने वाला हूँ। एंड इन लेटर स्टेजेस अगर आप फार्मूला बनाना सीख जाते हैं तो मशीन लर्निंग आपके लिए इंतहाई आसान होने वाली है। और न्यूरल नेटवर्क के अंदर तो होते हैं एक्टिवेशन फंक्शंस और बाकी चीज़ें। So there are many things इंशाल्लाह जो हम सीखने वाले हैं। इसी के साथ आप मुझे इजाज़त दें। अगर आपको लगता है कि आज का लेक्चर आपको अच्छे तरीके से समझ आया and you learn something, please write down in the comment section. और अगर आपको लगता है कि आप कुछ और भी सीखना चाहते हैं then explore our website W W W dot codanics dot com. अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। मिलते हैं कल को एग्जैक्टली साढ़े नौ बजे। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।